तो भाई अभी अभी मैंने पीपा नाम का एक जो मूवी आने वाला है उसकी Teaser को देखा ना भाई, काफी ज्यादा इंप्रेस्ड हुआ, क्योंकि देखो इंडिया में इस टाइप की जितनी भी रियल स्टोरी बेस होती है ना, इस मूवी को काफी ज्यादा ऑडियंस पसंद करती है। और ये एक रियल स्टोरी बेस है जो इंडिया पाकिस्तान का जो मतलब जंग हुआ था 1971 में, उसके बारे में ये पूरा ही तरीके से विस्तार में बताया गया इस स्टोरी को। बहुत सारी मूवी आई इस रिलेटेड, मतलब पूरा ही तौर से क्या एक्चुअली में क्या स्टोरी है उसको नहीं दिखाया गया, लेकिन इस मूवी में उम्मीद करते हैं कि एक्चुअली में पूरा ही स्टोरी दिखाया जाएगा कि किस तरीका से मतलब वॉर स्टार्ट हुआ और वॉर में एक्चुअली में क्या हुआ, कितने हमारे जो भी भाई थे कितने जख्मी हुए, कितने हमारे सिपाही थे वो जख्मी हुए और क्या क्या हुआ एक्चुअली में, सब कुछ इस मूवी में मेरे हिसाब से बताए। तो देखो Teaser देख के मेरे को काफी ज्यादा अच्छा लगा। ये मूवी के जो डायरेक्टर है राजा कृष्णा, आपको याद होगा 2016 में एक मूवी आई थी अक्षय कुमार की एयर लिफ्ट, काफी ज्यादा पॉपुलर हुई थी उस टाइम। उस मूवी में तो इंडिया के बारे में कुछ नहीं था, उस मूवी में इंडिया के बारे में थोड़ा बहुत था, लेकिन ज्यादातर जंग दिखाया गया था बाहर के बारे में, गल्फ कंट्री के बारे में। तो उस टाइप का मूवी था, वो काफी ज्यादा हिट हुई थी। तो उससे अनुमान लगा सकते हैं हम लोग कि ये मूवी जो है आने वाली काफी ज्यादा हिट हो सकती है। अगर इसके कास्ट के बारे में बात करें तो ईशान खट्टर इसमें हम लोग को देखने को मिलेंगे, जिन्होंने एक कमांडिंग ऑफिसर का रोल अदा किया। और हम लोग को बस देखने पड़ेगा यही चीज की मतलब इस जो मूवी में वो किस तरीका से अपना रोल निभाते हैं। भाई मेरे को तो काफी ज्यादा एक्साइटेड इस मूवी के लिए, मेरे को काफी ज्यादा अच्छा लगा Teaser देख के। और इस टाइप की मूवी को मैं हमेशा सपोर्ट करता हूँ जिसमें रियल स्टोरी दिखाया जाता है इंडिया के वॉर के बारे में या कुछ भी इस टाइप का जो मूवी होता है ना, मेरे को काफी ज्यादा अच्छी, क्योंकि इसको मूवी हम लोग नहीं बोल सकते, इसको रियल स्टोरी बोल सकते हैं। क्योंकि इसको आप मतलब ये नहीं कर सकते, आप ये नहीं बोल सकते कि ये खराब है, उतना ज्यादा मजा नहीं आ रहा। भाई साहब ये मतलब रियल स्टोरी है, आज के यूथ को जानने के लिए बहुत ही जरूरी चीज है, इसीलिए हम लोग को ये मूवीज देखनी चाहिए, ताकि अगर जो बच्चे आज के यंग में मतलब यंगस्टर है बहुत, उनको स्टोरी नहीं पता है, तो इस मूवी के माध्यम से वो ये सब चीज को जान सकते हो कि एक्चुअली में उस टाइम में किस तरीका से जंग हुआ करती थी और मतलब क्या क्या मुसीबतों का सामना करना पड़ा। और ये मूवी इस लास्ट के दिसंबर में रिलीज की जाएगी, तो भाई साहब उम्मीद करता हूँ कि ये मूवी को काफी ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि देखो बॉलीवुड तो हर चीज से मतलब मार खा रहा है, हर चीज से मार खा रहा है। अब ये मूवी भी नहीं चलेगी तो फिर यार सच में बॉलीवुड का तो कल्याणदान होना तय है।